नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। कौन मारेगा बाजी सेगमेंट में आज हम बात करेंगे Maharajganj vidhansabha निर्वाचन क्षेत्र के बारे में। Maharajganj vidhansabha क्षेत्र सिवान जिला के अंतर्गत आता है। आइए नजर डालते हैं Maharajganj vidhansabha क्षेत्र के राजनीतिक इतिहास और मौजूदा हालात के बारे में। वर्ष दो हज़ार पंद्रह में इस सीट से Hem Narayan Shah विधायक हुए थे। Hem Narayan Shah जदयू के टिकट से इस चुनावी मैदान में जीत हासिल किए थे। इस सीट पर उनके विपक्ष उम्मीदवार कुमार देव रंजन सिंह थे। वे भाजपा के टिकट से चुनाव लड़ रहे थे। Hem Narayan Shah ने अड़सठ हजार चार सौ उनसठ वोट हासिल किया था। वहीं कुमार देवरंजन सिंह को अड़तालीस हजार एक सौ सड़सठ वोट हासिल हुआ था। दोनों उम्मीदवारों के बीच का अंतर देखा जाए तो बीस हजार दो सौ बानवे वोटों का रहा था और देवरंजन सिंह ने शिकस्त झेली थी। वर्ष दो हज़ार दस के चुनाव में जदयू पार्टी से Damodar Singh विधायक चुने गए थे। वहीं उनके विपक्ष उम्मीदवार माणिक चंद्र राय राजद के टिकट से इस चुनाव मैदान में खड़े हुए थे। वर्ष दो हज़ार पाँच के फरवरी और अक्टूबर माह में भी Damodar Singh ने जदयू के टिकट पर उमाशंकर सिंह को हराया था। उमाशंकर सिंह राजद के टिकट से इस चुनावी मैदान में खड़े हुए थे। अब हम बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार को देखें तो इस चुनाव में उमाशंकर सिंह सपा पार्टी का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। उमाशंकर सिंह ने निर्दलीय उम्मीदवार Damodar Singh को शिकस्त दिया था। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में हुए बिहार विधानसभा चुनाव की बात की जाए तो इस चुनावी वर्ष में वैद्यनाथ पांडे जेडी का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। उन्होंने कांग्रेस उम्मीदवार Damodar Singh को शिकस्त दी थी। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे के बिहार विधानसभा चुनाव की परिणाम देखा जाए तो इस वर्ष होने वाले चुनाव में महाराजगंज सीट पर सीधी टक्कर कांग्रेस और जेडी पार्टी के बीच रही थी। जेडी के उमाशंकर सिंह ने कांग्रेस के अनुसुईया देवी को शिकस्त दी थी। महाराजगंज क्षेत्र में विकास के मुद्दे की बात की जाए तो कई विकास कार्य हुए हैं। लोगों का जीवन बेहतर बनाए जाने के प्रयास किए गए हैं। क्षेत्र को मुख्य धारा से जोड़ने के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी और किसानों के मुद्दों पर ध्यान दिया गया है। यहाँ प्रत्येक वर्ष मौनिया बाबा का मेला लगता है जो एक माह तक चलता है। सड़कों का निर्माण करवाया गया है। चुनावी साल में यदि चुनावी मुद्दों की बात की जाए तो क्षेत्र में कई विकास कार्य होने हैं। जो भी विकास हुए हैं उनमें अभी और भी सुधार की आवश्यकताएं हैं। कुछ स्थानीय मुद्दा भी है जिस पर गंभीरता से ध्यान देने की जरूरत है। बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस की बात करें तो इस बार एन डी ए की तरफ से जदयू ने Hem Narayan Shah को ही अपना उम्मीदवार बनाया है। वहीं महागठबंधन की तरफ से यह सीट कांग्रेस के खाते में चली गई है। कांग्रेस ने विजय शंकर दुबे को अपना उम्मीदवार बनाया है। इसके अलावा पूर्व भाजपा विधायक डॉक्टर देवरंजन सिंह इस बार लोजपा के टिकट से चुनावी मैदान में हैं। वहीं कई निर्दलीय प्रत्याशी भी चुनावी मैदान में इस बार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। अब इस बार महाराजगंज की जनता किसे अपना विधायक चुनती है यह तो दस नवंबर को ही पता चलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।